जैसा कि आपने बताया था कि कंप्यूटर में किसी प्रोग्राम पर कार्रे करने के लिए ओप्रेटिंग सिस्टम की आवशकता होती है क्या आप हमें ओप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से बता सकती है बिल्कुल रोहन, चलो हम उप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से विचार करते हैं उप्रेटिंग सिस्टम एक प्रुग्राम है जो कम्प्यूटर के अन्य प्रुग्राम उसे पारस पर एक संबंध स्थापित करने में हमारी सहायता करता है ओप्रेटिंग सिस्टम के बिना कम्प्यूटर बेकार है कई तरह के ओप्रेटिंग सिस्टम उपलब्द होते हैं ओप्रेटिंग सिस्टम प्रयोग करता वो कम्प्यूटर के मध्य एक माध्यम का कारे करता है सभी प्रोग्रामों को चलने के लिए ओप्रेटिंग सिस्टम की आवश्यक्ता होती है परंतो ओप्रेटिंग सिस्टम स्वता ही चालू होता है कम्प्यूटर को चालू करते ही ओप्रेटिंग सिस्टम स्वता ही चालू हो जाता है उप्रेटिंग सिस्टम के मुख्य कारे हैं यह कंप्यूटर को नियंतरत करता है और उसके सभी भागों को उचित संबंध में लाता है यह उप्योग करता वो कंप्यूटर के मद्धे पारस परिक संबंधों को सुगम करता है यह input वह output यंद्रों को नियंत्रत करता है यह computer program के निश्पादन को नियंत्रत करता है यह computer की मुख्य memory के प्रयोग को व्यवस्थित रखता है यह फाइलों को व्यवस्थित रखने वह उनसे काम लेने में आपकी सहायता करता है ओपरेटिंग सिस्टम को दो भागों में वर्गिक्रित किया जा सकता है एक-एक कर हम इनके बारे में विचार करते हैं character user interface CUI में किसी तरह के icon या चित्र नहीं होते हैं यह cable lake वह अक्षरों पर चलता है हम CUI पर लेखिये निर्देश जैसे rename, cls, cd, md और dir या directory पर command निर्देश दे कर कारेक कर सकते हैं CUI का एक उदाहरन है disk operating system graphical user interface GUI की प्रिष्ट भूमी चित्रवाली होती है और साथ-साथ बहुत सारे icon भी होते हैं GUI के उदाहरन है Windows XP, Windows NP, Windows 7 और Ubuntu GUI को पुनह दो भागों में विभाजित किया जा सकता है सामपत्तिक, मालिकाना, Software और स्वतंत्र या मुक्त Software मालिकाना Software एक प्रकार का computer software है जिसकी अनुग्यप्ति, copyright धारक के विशिष्ट कानूनी अधिकार के अधिकार के अधिन होती है मालिकाना Software के उप्योग के लिए अनुग्यप्ति की आवश्चक्ता होती है, जो उसकी फीस देने या भुक्तान करने के बाद ही प्राप्त होता है इनका प्रयोग वैद अनुग्यप्ति के बाद ही किया जा सकता है उप्योग करता इनको न तो परिवर्तित न साज़ा कर सकता है, ना ही पढ़ सकता है और ना ही पुनरवित्रित कर सकता है मालिकाना Software के सामाने उधाहरन है Microsoft, Apple, INC, IBM, Operating System, वह Unisus स्वतंत्र या मुक्त Software वे Software हैं जिनको उप्योग करता इन्टरनेट से बिना किसी फीज के डाउनलोड कर सकता है यह एक खुले लाइसेंस स्रोत के तहत उपलब्ध होते हैं जो उप्योग करता को Software परिवर्तित करने, साजह करने और पुनरवित्रित करने की आजादी देता है यदे भी परिवर्तन करने के लिए Copyright अधिकार नहीं दिये गए होते हैं स्वतंत्र या मुक्त Software के सामान्य उधाहरन है Unix, Linux, Aurora UX और हमें Microsoft Windows के बारे में जानना चाहिए जो की सबसे ज्यादा प्रशुलित ओपरेटिंग सिस्टम है अरे हां, मैंने Microsoft Windows के बारे में बहुत सुना है Microsoft Windows, Microsoft द्वारा विकसित किये गए एवं बेचे गए Graphical Interface ओपरेटिंग सिस्टम की श्रंखला है अधिकतर जिन कंप्यूटरों का हम प्रयोग करते हैं उनमें Microsoft Windows का ओपरेटिंग सिस्टम पूर्वस्थापित होता है यदि आपके कंप्यूटर में विंडो ओपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो आप अनुग्यप्त प्राप्त सोफ्ट्वेर प्रमानित सोफ्ट्वेर विक्रेता के यहां से खरीच सकते हैं इसके अतिरिक्त इस सोफ्ट्वेर को Microsoft की वेब साइट से ऑनलाइन भी खरीदा जा सकता है GUI इंटरफेस प्रोग्राम प्रयोग करने वह उनको संगठित करने में आपकी सहायता करता है Windows विजिविग प्रकार के इंटरफेस होते हैं जिसका अर्थ है कि जो आप देखते हैं वही आप प्राप्त करते हैं यदि आपके कम्प्यूटर का ओप्रेटिंग सिस्टम Windows है तो कम्प्यूटर चालू करते ही सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्क्टॉप कहलाती है आप Windows डेस्क्टॉप का प्रयोग सभी प्रोग्राम संचालित करने संगठित करने में कर सकते हैं डेस्क्टॉप दो भागों में विभाजित होता है मुख्य भाग या Windows डेस्क्टॉप तथा टास्क बार नीचे पतली पट्टी को टास्क बार कहते हैं टास्क बार में स्टार्ट बटन होता है जिसके जरिये हम कम्प्यूटर के अन्य प्रोग्रामों तक पहुँच सकते हैं टास्क बार की प्रिश्ट भूमी को Wallpaper कहते हैं कम्प्यूटर आरंब करने पर सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्क्टॉप कहलाती है डेस्टॉप पर दिखने वाली छोटे छोटे चित्र आइकॉन कहलाते हैं यह आइकॉन फाइल, प्रोग्राम और फोल्डर के शॉटकट छोटे रास्ते हैं जिनके जरिये इनमें आसानी से वह जल्दी से पहुँचा जा सकता है स्क्रीन के सबसे नीचे क्शितिच के समाना अंतर पट्टी को टास्क बार कहते हैं टास्क बार पर एक और स्टार्ट बटन और दूसरे तरफ कई छोटे छोटे आईकॉन वह शॉटकट होते हैं Computer पर चल रहे सभी उप्योजन, वो program taskbar पर icon के रूप में दिखते हैं. Computer पर चल रहे सभी application, वो program इनी icon के द्वारा axis उप्योग किये जा सकते हैं. Taskbar पर कंप्यूटर पर चल रहे विभिन्न प्रोग्रामों में एक से दूसरे पर जाने का रास्ता उपलब्द कराता है. यदि बहुत सारे एप्लिकेशन प्रोग्राम चल रहे हों और टास्क बार पर सभी आईकॉनों के लिए स्थान कम हो तो एक तरह के आईकॉन एक समूह में आ जाते हैं स्टार्ट पटन के द्वारा आप अन्य प्रोग्रामों वो सिस्टम की अन्य उप्योगिताओं का प्रयोग कर सकते हैं Start menu में मौजूद Control Panel का उपयोग, कंप्यूटर में विभिन हाड़वेर और सौप्टवेर के विन्यासों या सेटिंग को बदलने के लिए किया जाता है. Start menu के Help और Support menu का उपयोग, Windows पर कारे के दोरान आवशक्ता पढ़ने पर सहायता प्राप्त करने के लिए किया जाता है. निम्न प्रक्रिया से आप अपने सिस्टम की तारीक वो समय परिवर्तित कर सकते हैं पहले टास्क बार पर दाई और दिख रहे तारीक वो समय पर क्लिक करें तब एक घड़ी वो केलेंडर प्रकट होगा टास्क बार पर तारीक वो समय पर क्लिक करें तब समय व तारीक परिवर्तन लिंक पर क्लिक करें. तद पस्चाद समय व तारीक परिवर्तन बटन पर क्लिक करें. समय व तारीक निर्धारित करें. समय व तारीक परिवर्तन को सुरक्षित करने के लिए हां पर क्लिक करें और समय व तारीक डायलोग कोष्ट पर वापस आए परिवर्तन सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें समय व्यतारीक डायलोग कोश्ट को बंद़ें डेस्क्टॉप दर्शाने वाली स्क्रीन का वह भाग है जिसे आप कम्प्यूटर लोग उन करने पर देखते हैं आईकॉनों के पीछे दिखने वाले चित्र दर्शे को वाल पेपर अत्वा डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी कहते हैं जब आप अपने कम्प्यूटर को कुछ समय के लिए निश्क्रिय छोड़ देते हैं तो एक चित्र अत्वा लेक की चल चित्र की प्रदर्शित होती है इसे स्क्रीन सेवर कहते हैं डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी परिवर्तित करना आप अपने कंप्यूटर के वाल पेपर अथवा डेस्टॉप की प्रिश्च भूमी आइकोनों को अपनी इच्छा के चित्र और दृष्च से बदल सकते हैं पहला डेस्टॉप के खाली स्थान पर माउस का दाया राइट क्लिक बटन दबाए ततपश्चाथ सुची के वहक्तिक विकल्प पर क्लिक करें ततपश्चाथ डेस्टॉप की प्रिश्च भूमी लिंक पर क्लिक करें ततपश्चाथ चित्र का चैन करें और उसे डेस्टॉप की प्रिश्च भूमी की नियत करें अंत में Save या सुरक्षित बटन दबा कर परिवर्थनों को सुरक्षित करें. Screen Saver नियत करना यदि आप Desktop की Screen Saver परिवर्थित करना चाहते हैं, तो यह प्रक्रिया अपनाए. पहला, Desktop के खाली स्थान पर उस माउस का दाया Right Click बटन दबाएं. तद पश्चाद, सुची के वैयक्तिक विकल्प पर क्लिक करें. तद पश्चाद, Desktop की Screen Saver लिंक पर क्लिक करें. तब Screen Saver का Drop Down मेन्यू पर क्लिक कर सुची से Screen Saver चुने. तद पश्चाद, Screen Saver चालू करने के लिए Weight Combo Box से प्रतिक्षा समय के मिनट निर्धारित करें. तद पश्चाद, Preview बटन पर क्लिक कर Screen Saver देखें. तब निर्धारित बटन पर क्लिक कर Screen Saver को निर्धारित करें. अन्त में Save या सुरक्षित बटन दबा कर परिवर्तनों को सुरक्षित करें. अब रोहन यह याद रखें कि एक Computer में Operating System वो व्यक्तिगत कारिक्रमों के लिए उपलब्द किसी सूचना को File कहते हैं. एक File, एक दस्तावेज, चित्र, संगीत या चलचित्र हो सकती है. धेर सारी File को एक स्थान पर रखने के लिए आप एक Folder बनाते हैं. आप Computer की किसी भी Drive में File या Folder बना सकते हैं. फाइल या Folder बनाने के पश्चात आप उसका नाम बदल सकते हैं. उसकी प्रतिली भी बना सकते हैं. उसे कहीं और Paste कर सकते हैं. और उसे आवश्यक्ता अनुसार मिटा भी सकते हैं. हम किसी Drive में एक नया Folder कैसे बनाते हैं? आसान है. बस निम्न प्रक्रिया अपनाओ. पहले Start बटन को दबा कर Start मेनू को खोलें. तब Computer Window या Windows Explorer प्रदर्शित करने के लिए Computer पर क्लिक करें. तब D Drive में उपलब्द सामगरी देखने के लिए Click D Drive पर क्लिक करें. तब नया Folder बनाने के लिए Menu Bar में नय फोलडर पर क्लिक करें. नय फोलडर को नाम दे सकते हैं और Enter दबाएं. आप Folder के अंदर भी Folder बना सकते हैं जिसे Sub Folder कहते हैं. एक Folder का Chain करें और उसे खोलें. उसमें खाली स्थान पर Right क्लिक करें तो Pop-Up Menu प्रकट होगा. उसमें सब से पहले नया पर क्लिक करें और फिर Folder चुने. एक Folder सुरुजित हो जाएगा. फाइल फोलडर को खोलने के लिए निम्न का अनुसरन करें. पहले Start पटन को दबा Start Menu को खोलें. तब Computer Window या Windows Explorer प्रदर्शित करने के लिए Computer पर क्लिक करें. तब D Drive में उपलब्ध सामगरी लिए D Drive पर क्लिक करें. तब जिस Folder को आप खोलना चाहते हैं उस पर Double Click करें. उसे Folder के अंदर जिस Subfolder या File को आप खोलना चाहते हैं पर Double Click करें. File या Folder को कैसे संरक्षित करें या नाम बदलें. जब आप D Drive में Folder या Subfolder या File बनाते हैं तो स्वच आलित रूप से New Folder या New Text Document के नाम से संरक्षित हो जाता है. Folder या Subfolder या File का नाम बदलने के लिए उस पर Right Click करें. नए पॉप अप में नाम परिवर्थित करें, Rename चुने. नया नाम लिखें और Enter दबाएं. फोल्डर या Subfolder या File का नाम परिवर्थित हो जाएगा. Windows Operating System में कुछ सहायक सामगरी होती है, जो अत्यंत उप्योगी होती है. हम इन उप्योगी सामगरीयों में से कुछ के विशय में सीखते हैं. इन उप्योगी सामगरीयों को देखने के लिए निम्न निर्देशूं का पालन करें. पहले Start बटन को दबा कर Start मेन्यू को खोलें. ततपस्चात माउस से All Program पर चिन हित करें. उसके बाद Accessories पर क्लिक करें. यहाँ पर विभिन Accessories की सुची होती है. संबंधित Accessories पर क्लिक करें. पेंट का प्रयोग चित्रों को बनाने, परिवर्थित करने एवं फोटो देखने के लिए होता है. आप पेंट का प्रयोग रिक्त पेंट क्षेत्र में चित्रकारी करने अत्वा मुझूदा चित्र में चित्रकारी करने में कर सकते हैं. आप चित्र की प्रती लेकर किसी अन मेन्यू को खोलें, तद पश्चाद माउस से All Program पर चिन्हित करें, उसके बाद Accessories पर क्लिक करें, यहां पर विभेन Accessories की सुची होती है, Accessories पर क्लिक करें और Paint को चुनाव करें, तब Paint Window दिखने लगेगा, आप देखेंगे कि Paint Window चार भागों में विभाजित है, Paint Button, Quick Access Toolbar, Drawing Area, एवं Ribbon, Paint Button के साथ आप कई तरह के कारे कर सकते हैं, Paint Button के विभिन विकल्प हैं, खोलें, Open, नया, New, सनरक्षित करें, Save और चापें, Print, Quick Access Toolbar अक्सर प्रयोग में लाई जाने वाले उपकरण जैसे Save, Redo और Undo तुरंत उपलब्द कराने में आपकी सहायता करता है, Ribbon में दो टैब हुती हैं, Home और View, Home टैब उन उपकरणों को उपलब्द कराता है, जो चित्र बनाने अथवा उसे सुधारने में प्रयोगत होते हैं, यह क्लिप बोर्ड, ब्रश, टूल, शेप और कलर आधी होते हैं, क्लिप बोर्ड में तीन विकल्प होते हैं, Cut, Copy वपेस्ट, जिन विकल्पों का प्रयोग कर, आप Paint पर चुनी गई वस्तु को काट सकते हैं, प्रतिलीपी या प्रतिबिम्ब बना सकते हैं, अथवा चिपका सकते हैं, यह विकल्प एक ही विशे को कई बार प्रयोग करने में आपकी सहायता करता है, प्रतिबिम्ब का चुनाव आपको उन विश्यों को चुनने, वसंपादित करने में सहायता करता है, जिनको आप चैनित करना चाहते हैं, काट चाट करना चाहते हैं, आकरती में परिवर्तन करना चाहते हैं, अथवा गुमाना चाहते हैं. उपकरण टूल का चैन आपको विभिन उपकरण उपलब्द कराता है, जिससे आप आकरती बना वसंपादित कर सकते हैं. यह उपकरण है पैंसिल, रंग भरना, लिखना, मिटाना, रंग उठाना और बढ़ा करना ब्रश में नीचे की और खुलने वाला एक मेन्यू होता है जिससे आप चित्र बनाने के लिए विभिन प्रकार के ब्रशों का चैन कर सकते हैं आकरतियां विकल्प से आप अपने चित्र को विभिन आकरतियां दे सकते हैं रंग विकल्प से आप अपने चित्र में विभिन रंग भर सकते हैं दीदी, तुमने यह भी कहा था कि Microsoft Windows के विप्रीत यहां मुफ्त ओपरेटिंग सिस्टम भी उपलब्ध हैं हाँ रोहन, Linux एक बहुत प्रसिद्ध मुक्त अथवा कुले स्रोध का अपरेटिंग सिस्टम है यह सौफ्टवेर सबके लिए मुफ्त है और इंटरनेट से डाउनलोड भी किया जा सकता है चलो हम इस पर नज़र डालते हैं Linux, Unix, ओपरेटिंग सिस्टम एक बहुत ही जानामाना वर्जिन है जो Linus Storewalls द्वारा विक्सित किया गया है Linux, Microsoft Windows जैसे दूसरे ओपरेटिंग सिस्टम की तरह होता है Linux की सबसे खास बात यह है कि यह बहुत ही गतिशील है उपियोग करता इस सौफ्टवेर को विक्सित करने, संशोधन करने अथवा प्रसारित करने के लिए स्वतंत्र है Linux को दो अलग तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है Free Download अथवा वितरन का उपियोग कर Linux दुनिया भर में करोडों उपियोग करता हूं द्वारा सफलता पूर्वक उपियोग किया जा रहा है Linux की सभी आवश्यक भागों को इंटरनेट से बिलकुल मुफ्त डाउनलोड किया जा सकता है Linux उपियोग करने का एक वैकलपिक रास्ता है जो विभिन कंपनियों द्वारा पेश किया जा रहा है और जिसमें विभित प्रकार के एप्लिकेशन वो इंस्टॉल करने वाले प्रोग्राम जुड़े हैं जो Linux के अधिश्ठापन को आसान कर देते हैं एक बहुत प्रसिद Linux का वितरन करता होता है जिसे Ubuntu कहते हैं जो कॉनिकल कंपनी द्वारा वितरित किया जाता है अब हमें Ubuntu के बारे में सीखना चाहिए Ubuntu एक स्वतंत्र मुक्त सौफ्टवेर प्लेटफॉर्म है जो स्मार्टफोन, टाबलेट और कंप्यूटर के द्वारा हर जगा चलाया जाता है Ubuntu में एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस या GUI होता है जो इसे विंडो अथवा Android जैसे दूसरे प्रचलित ओपरेटिंग की तरह बनाता है Ubuntu के वर्जिन 12.10 डिफॉल्ट डेस्टॉप वातावरन के रूप में यूनिटी का उप्योग करता है यूनिटी डेस्टॉप प्रच्ट भूमी और दो बार रखता है जिसे मैन्यो बार और लॉंचर कहते हैं मैन्यो बार डेस्टॉप के शीर्ष पर स्थित क्षेतिज पट्टी है लॉंचर एक खड़ी पट्टी है जो मैन्यो बार के बाई तरफ होती है मैन्यो बार में सामाने कारे शामिल होते हैं जो अबन्टू 12.10 में उप्योग होते हैं जो आइकन्स मेन्यू बार के दाहिने तरफ होते हैं, उसे संकेतक क्षेत्र कहते हैं। कीबोर्ड सूचक आपके कीबोर्ड, लेयाउट चुनने और कीबोर्ड प्रात्मिक्ताओं को बदलने की अनुमती देता है। संदेश सूचक में सभी सोशल एप्लिकेशन को शामिल किया जाता है, जो ततकाल इंस्टेंट मेसेंजर क्लाइंट, इमेल क्लाइंट, माइक्रो ब्लॉगिंग एप्लिकेशन और दूसरे समान एप्लिकेशन को सम्मिलित रखता है। नेटवर्ग सूचक आपको तार्युक्त, अथवा तारमुक्त नेटवर्ग को आसानी से जोडने और नेटवर्ग कनेक्शन को प्रबंधित करने की अनुमती देता है। ध्वनी सूचक ध्वनी की मात्रा के रूप में अच्छी तरह से उपयोग अपने म्यूजिक प्लेयर और ध्वनी सेटिंग्स समायोजित करने के लिए एक आसान तरीका प्रदान करता है. घड़ी सही समय प्रदर्शित करती है और केलेंडर समय और तारीक सेटिंग्स का उपयोग करने के लिए आसान तरीका उपलब्द कराता है. यूजर मेन्यू आपको अलग-अलग उपयोग करता हों और ओनलाइन सामगरी और उपयोग करता खातों के बीच परिवर्दन करने की अनुमती देता है. एक सत्र या सेशन सूचक सिस्टम सेटिंग का उपयोग करने, सोफवेर अपडेट करने, प्रिंटर डिवाइस को लॉग करने के लिए, सेशन विकल्प प्रदान करने, सेशन से लॉग آउट होने, कंप्यूटर को पुनह आरंभ करने या पूरी तरह से बंद करने के लिए आसाम तरीका उपलब्ध कराता है। Application Menu एक प्रणाली है जहां किसी एप्लिकेशन में विभिन कारे जैसे परिवर्तन करने देखने आदी को निश्पादित किये जा सकते हैं। अन्य GUI वातावरन के विपरीत, युटिलिटी में आवेदन, मेन मेन्यू, बार के बाईं और स्थित है। एक विश्विष्ट आवेदन को देखने के लिए आप सूचक का प्रयोग करके डेस्क्टॉप के मेन्यू बार पर आवेदन, आइकन के लिए माउस को स्थाना अंतरित कर सकते हैं। यह है डेस्क्टॉप के मेन्यू बार में खुद को उपर रख कर एप्लिकेशन को सक्षम करेगा। इसलिए इस एप्लिकेशन को देखा और इस्तेमाल किया जा सकता है। माउस को मेन्यू बार से दूर ले जाने पर डेस्क्टॉप फिर से दिखाई देने लगता है यूटिलिटी का वह फीचर जो एप्लिकेशन दिखाता है एप्लिकेशन के मेन्यू केवल जब जरूरत होती है जब ये नेटबुक और लेप्टॉप उप्योग करताओं के लिए फायदे मंद होता है और इसे अधिक मुक्त वर्क स्पेस प्रदान करता है उर्धवादर पट्टी के आइकन्स जो स्क्रीन के बाई तरफ होते हैं लॉंचर कहलाते हैं जब ये लॉंचर चलाया जाता है तो ये है सक्रीय आइकन्स के एप्लिकेशनों को आसान पहुँच प्रदान करता है लॉंचर में सबसे उपर पहला आइकन डैश कहलाता है जो एक निरनायक होज वो मूल तत्व है एक एप्लिकेशन को लॉंचर से रन करने अथवा पहले से रन हो रही एप्लिकेशन को प्रदश्रित करने के लिए एप्लिकेशन आइकन पर क्लिक करते हैं Foreground में Application अपने आइकन के दाहिनी तरफ एक अकेले सफेद त्रिकोन के द्वारा संकेतिक किया जाता है. Launcher के द्वारा Application जोड़ना और हटाना एक एप्लिकेशन को जोड़ने के लिए Launcher के Application आइकन पर दाहिने क्लिक करके और Launcher के Lock का चैन करके Application को रन करें. Launcher से एक Application को हटाने के लिए पहले Application आइकन पर दाहिने क्लिक करें, फिर Unlock से Launcher का चैन करें. Dash 1000 है जिसकी मदद से आप Computer पर Application वो फाइलों का तेजी से पता लगा सकते हैं, वो उन तक पहुँच सकते हैं. Dash का पता लगाने के लिए Launcher के सबसे उपर वाले आइकन जिस पर Ubuntu का प्रतीक चिन बना हो पर क्लिक करें. Dash आइकन का चैन करने पर एक और विंडो खुलेगी, जिसमें सबसे उपर सर्च बार के साथ ही हाल में इस्तेमाल की गई Application, फाइल और Download का संग्रह भी होगा. Dash आपको स्थानिय स्तर वसुदूर की सूचनाई खोजने की अनुमती देता है. Dash की मुखे विशेशताएं. Dash की दो मुखे विशेशताएं हैं. फाइलें वफोल्डर ढूनना और Application को ढूनना. Workspace आपको Application को एक समूह में करने की अनुमती है, जो अव्यवस्था को कम करता है, और Desktop Navigation में सुधार लाता है. मूलभूत रूप से Ubuntu में चार Workspace होते हैं. एक Workspace से दूसरे Workspace पर जाने के लिए Launcher पर Workspace, Switcher पर क्लिक करें. यह Application आपको एक Workspace से दूसरे Workspace पर जाने की अनुमती देता है. Windows को बंद करना, अधिक्तम करना, न्यूनतम करना, वो बहाल करना. न्यूनतम बटन विंडो को वर्तमान में दिखाई पढ़ने वाली स्क्रीन से हटा कर उसे Launcher में रखा देता है. अधिक्तम बटन एप्लिकेशन को Windows की पूरी स्क्रीन पर फेला देता है. Windows को बंद करने के लिए, विंडो के उपर बाइकोने पर दिये हुए Cross बटन पर क्लिक करें. विंडो को Workspace पर इधर उधर ले जाने या हटाने के लिए, माउस के पॉंट को Window के टाइटल बार पर ले जाएं और माउस के बांए बटन से क्लिक करें. तथा, बायबटन को दबाए रखते हुए Window को खीचें. विंडो का आकार बदलने के लिए, माउस पॉंटर को बांए सिरे पर या कोने पर ऐसे रखें, कि माउस पॉइंटर दो तरफा तीर में परिवर्तित हो जाएगा, जिसे Resize आइकॉन कहते हैं, माउस के Buy बटन से क्लिक करें, तथा Buy बटन को दबाए रखते हुए विंडो को खीचें, कम्प्यूटर पर फाइल का पता लगाने के दो तरीके हैं, सीधे Launcher के डैश के माध्यम से जिस फोल्डर में फाइल रखी गई हो का पता लगा कर उस तक पहुँचना, या सामाने तह उप्योग में लाए जाने वाले फोल्डरों वहाल में ही प्रयुक्त फाइलों में फाइल वह फोल्डर टूल का प्रयोग करना, Go में जाने के लिए अपने माउस को बार पर सबसे उपर ले जाएं और Go को चुने, तब इस मेन्यू कम्प्यूटर पर क्लिक करके अपने कम्प्यूटर की फाइलें खोजें, यदि आप Home Network स्थापित करते हैं, तो आपको साजा की गई फाइल या फोल्डरों के लिए मेन्यू में आइटम मिल जाएगा, Home फोल्डर का प्रयोग व्यक्तिगत फाइलों को संग्रहित करने के लिए किया जाता है, यह है उप्योग करता के लॉग इन नाम से मेल खाता है, इसमें बहुत सारे वे फोल्डर होते हैं, जो इंस्टॉलेशन के दौरान अपने आप बन जाते हैं, इसमें डेस्टॉप दस्तावेज, डाउनलोड, म्यूजिक, संगीत, चित्र, पब्लिक, टेंपलिट्स और वीड़ो एक्स्प्लोरर होता है, उसी प्रकार अबन्टू फाइल वो फोल्डरों को खोजने के लिए डिफॉल्ट रूप से नॉटिलस फाइल मैनेजर का प्रयोग करता है, दीदी, नॉटिलस फाइल मैनेजर कहा है? नॉटिलस फाइल मैनेजर विंडो, डेस्टॉप पर एक फोल्डर पर डबल क्लिक करो, नॉटिलस फाइल मैनेजर विंडो खुल जाएगी, डिफॉल्ट विंडो में निम्न किशेशताएं होती है, मेन्यू बार, टाइटल बार, टूल बार, बाया पैन वर दाया पैन, निम्न पद है, फोल्डरों के बीच नविगेट करने के लिए, नॉटिलस फाइल मैनेजर के बाय पैन में पुस्तक चिन्हों का प्रयोग करें, वापस जाने के लिए, पाथ बार में फोल्डर के नाम पर क्लिक करें, एक दिखने वाले फोल्डर पर डबल क्लिक आपकी उस से नेविगेट करने में सहायता करेगा, नॉटिलस के साथ फाइल को खोलने के लिए, उसके आइकन पर डबल क्लिक करें, अथवा आइकन पर दाया क्लिक करें, और ओपन विद के विकल्पों में एक को चुने, नॉटिलस में एक नया फोल्डर बनाने, वा सेफ करने के पहले फाइल पर क्लिक करें और फिर create new folder पर क्लिक करें। उसके बाद बनने वाले default folder का नाम, untitled folder को इच्छानुसार नाम दें, यह Nautilus में सुरक्षित हो जाएगा। फाइल या folder को copy करने या प्रतिलिपी बनाने के steps हैं। पहले एडिट पर क्लिक करें, फिर item पर क्लिक करें, अथवा right क्लिक करें और pop-up menu से copy चुने। अब आप copy की गई फाइल को इच्छित स्थान पर paste करें। कई Nautilus Windows का प्रयोग करना। आप निम्न प्रकार से कई Nautilus Windows भी खोल सकते हैं। पहले फाइल बनाए, तब New Window पर क्लिक करें। यह नई विंडो खोलेगा और आपको फाइलों या folderों को दो स्थानों से ड्राग करने की अनुमती देगा। नया टाब खोलने के लिए पहले फाइल पर क्लिक करें। फिर New टाब। फाइल की ब्राउजिंग के लिए प्रयोग किये जाने वाले स्थान के उपर दो टाब युक्त एक नई पंक्ती खुलेगी। दूसरा पैन खोलने के लिए व्यू पर क्लिक करें। फिर Extra पैन पर। यह आपको टाब या विंडो के मध्य स्विच किये बिना ही दो स्थानों पर एक साथ देखने की सुविधा देता है। आप Nautilus या Dash का प्रयोग कर फाइल या folder को खोज सकते हैं। पहले Nautilus में Go, Search for File पर क्लिक करें। या Ctrl के साथ F दवाएं। फिर जो खोजना चाहते हों उसे टाइप करें। Dash में सबसे उपर सर्च बार में आप केवल खोज का टर्म टाइप करें। Ubuntu में Libre Office सबसे अधिक लोकप्रिय सुईट है, जो डिफॉल्ट रूप से स्थापित होता है। यह भी वैसी ही कारे प्रणाली उपलब्ध कराता है, जैसे के Microsoft Word, Excel, PowerPoint, सिर्फ इसके की यह एक मुक्त स्वतंत्र सॉफ्ट्वेर है। इन सभी एप्लिकेशनों तक launcher के द्वारा पहुँचा जा सकता है। ठीकना मज़िदार नहीं था। चलो, अब हम लोग मज़िदार कतिविधी में भाग लेंगे। हाँ रोहन, आजकल मुबाइल फोन व टाबलेट भी परसनल कम्प्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम की खूबियां रखते हैं। साथ ही साथ अन्य खूबियां जैसे टच स्क्रीन, सेलूलर, ब्लूटूथ, वाइफ़ाई, जीपीएस मुबाइल, नेविगेशन क्यामरा, वीडियो क्यामरा, स्पीच रिकोगनिशन, आवाज रिकॉर्डर, म्यूजिक प्लेयर व अन्य विशेशताएं। अधिकांश मुबाइल फोनों में एंड्रोइड, विंडोज अत्वा सिंबियन ओपरेटिंग सिस्टम होता है। हाँ, बिल्कुल, चलो यहां से शुरू करते हैं कि एक मुबाइल फोन में विभिन सुविधाओं का प्रयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले यह सीखते हैं कि मुबाइल फोन से कॉल कैसे करते हैं। कॉल करने के लिए की पैड पर फोन नमबर टाइप करें। यदि आपके पास स्मार्ट फोन है तो होम स्क्रीन पर फोन आइकन पर जाएं और उस पर टाप दें। आप स्क्रीन पर नमबर पैट देखेंगे, जिस नमबर पर आप बात करना चाहते हैं, उसे टाइप करें, उसके बाद बाई तरफ हरा बटन अथवा उत्तर बटन दबाएं, स्मार्ट फोन होने पर हरे बटन पर टैप दें, स्क्रीन तरशाएगी कि नमबर डायल हो रहा है, क तरह आप कॉल कर सकते हैं, कॉल समाप्त करने के लिए लाल बटन दबाएं, अथवा लाल बटन पर टैप दें, अब हम सीखते हैं कि कॉल का उत्तर कैसे दें, अथवा निरस्त कैसे करें, जब आपके फोन की घंटी बजे, तो उत्तर देने के लिए हरा बटन दबाएं, स्म स्मार्टफोन होने पर दाएं से बाएं स्वाइप करें। हम पिछले मिलाए गए नमबर पर कॉल कैसे कर सकते हैं। आसान है, पहले होम स्क्रीन पर बाएं तरफ के हरे बटन को दबाएं। यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा। स्मार्टफोन होने पर फोन आइकन पर टैप दें। यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा। उसके पश्चात नंबर चुने और हरा बटन दबाएं। इसी तरह स्मार्टफोन होने पर नंबर पर टैप दें। नंबर की डायल होने लगेगा। आप कॉल इतिहास इस तरह देख सकते हैं। डायल की गई कॉल के तीन टाब दिखाएगा। फिर जिस टाब को आप देखना चाहते हैं उस पर क्लिक करें। यह आपको कॉलों की सुची, समय, वतिति के साथ दिखाएगा। स्मार्टफोन होने पर सभी कॉलें एक ही सुची में दिखेंगी। इस पर संदेश भेज सकते हैं। फोन में ध्वनी का स्तर को निम्न रूप से अनुकूल करते हैं। सबसे पहले फोन की मुख्य स्क्रीन में मेन्यू बटन दबाएं। फिर विकल्प मेन्यू में सेटिंग पर क्लिक करें। उसके बाद सेटिंग मेन्यू में साउंड या औडियो विकल्प चुने। उसके बाद sound menu में volume विकल्प ढूंडे, ringer या ringtone में volume control पाय जाते हैं, अंत में speaker विकल्प पर चुने, वो keypad को उपर नीचे कर volume level सेट करें, आपके smartphone में आवाज नियंतृत करने वाले बटन बाहर होते हैं, मात्र इधर उधर दबा कर आवाज की प्रबलता नियंतृत की जात है, मैं अपने मित्र का phone number वो अमित का नाम शामिल करना चाहता हूं, मैं कैसे कर सकता हूं? आप नया संपर्क ऐसे जोड सकते हैं, जब phone standby mode में हो, तो menu दबाएं, smartphone होने पर phone icon पर टाप दें, तब menu विकल्प में अपने phone की phone book पर जाएं, यह होम स्क्रीन पर phone के एक चित्र अथवा शब्द phone, phone book या संपर्क से दिखाई गई होगी, अब उपलब्ध विकल्पों में new contact का चैन करें, पहले जिस संपर्क को आप जोडना चाहते हैं, उसका number area code स्क्रीन पर दिखने वाले form पर भरें, smartphone में number pad व अंक टाइप करें, add to contact पर टाप दें और तब create new contact पर, और तब form में उप्युक्त स्थानों पर अपने मित्र का पहला व अंतिम नाम लिखें, तब से संरक्षित करने के लिए save या add to contact दबाएं, tap देना सुनिश्चित करें, अब नया संपर्क अपने mobile में जुड़ जाएगा, phone में पहले से ही संरक्षित संपर्क के विबरन में edit करने के लिए संपर्क का नाम चुने, edit का चैन करें, tap दें, सही विबरन टाइप करें, और फ पहले standby mode में menu दबाएं, तब संदेश सेवा, फिर लिखित संदेश, फिर संदेश बनाएं का चैन करें, एक स्मार्टफोन में home screen पर messaging आइकन तुने, उस पर tap दें, आप देखेंगे कि संदेशों की सूची खुलेगी, संदेश बनाएं, संदेश लिखें को चुने, स्मार् फोन में right message आइकन पर tap करें, टेक्स्ट बॉक्स में संदेश लिखें, चित्र या कुछ अन्य जोडने के लिए विकल्प का चैन करें, फिर insert object दबाएं, स्क्रॉल कर नीचे बांचत पिच्चर या object आएं, view फिर insert दबाएं, नियत स्थान पर प्राप्त करता का नंबर अत्वा यदि आप सुरक्षित किये हुए किसी संपर्क को संदेश भेजना चाहते हैं, तो phone book पर क्लिक करें, संपर्क का चैन कर, okay पर क्लिक करें, स्मार्ट फोन में प्राप्त करता के नाम के कुछ अक्षर, two column में लिखें, आप देखेंगे कि contact book से नामों की सूची प्रक दिया जाएगा, मुख्य सूची पर वापस आने के लिए समाप्त या निरस्त पर क्लिक करें, टाप दें, आप अपना संदेश ऐसे पढ़ सकते हैं, जब आपको संदेश प्राप्त होता है, तो आप home screen में सबसे उपर लिफाफे का निशान का आइकन देखेंगे, आप स्क द्वारा इंटरनेट का प्रयोग कर सकते हैं? बिल्कुल रोहन, तुम कर सकते हो, यह तो बहुत अच्छा है, मुबाइल फोन द्वारा इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा? मुबाइल फोन द्वारा इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए आपको चाहिए होगा? एक मुबाइल फोन जो इंटरनेट एकसेस या उपयोग को समर्थित करता हो एक मुबाइल फोन सेवा जो डेटा संचरन का समर्थन करती हो जैसे 2G, 3G और Wi-Fi फोन द्वारा इंटरनेट तक पहुँशने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मुबाइल सर्विस प्रोवाइडर से एक खाता बहुत सारे मुबाइल फोन डाटा एकाउंट सेटिंग के साथ ही आते हैं यदि आपका नहीं है, तो आपको सेवा प्रदाता के ग्राहक सेवा के इंदर से बात करनी चाहिए। आप अपने स्मार्टफोन पर मोबाइल इंटरनेट सेवा इस तरह स्थापित कर सकते हैं। पहले अपने स्मार्टफोन के सेटिंग मेन्यू पर नेविगेट करें। ज्यादतर उपकरनों में मोर या मोर सेटिंग्स बटन जो भी उपलब्द हो उस पर क्लेक करें। जब वारलेस और नेटवर्क सेटिंग हो जाती हैं, तो आप इंटरनेट, वाइफाई या मोबाइल नेटवर्क के माध्यम से जोड सकते हैं। वाइफाई से जुडने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें। पहले सेटिंग विकल्प से अत्वा नोटिफिकेशन मेन्यू में वाइफाई बटन को क्लेक करके वाइफाई विकल्प को चालू करें। तब आपको उपलब्द इंटरनेट नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी। यदि आपने वाइफाई नेटवर्क पहले से ही सेव कर रखा है तो यह है आटोमेटिक ही जुड जाएगा। अन्य था आपको वाइफाई नेटवर्क जिसे आप जोडना चाहते हैं चुनना होगा। यदि पास्वर्ट की आवशकता हो तो उससे इंटर करें और कनेक्ट पर क्लेक करें। इंटरनेट का उपयोग करने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करें। इंटरनेट के लिए मोबाइल नेटवर्क जोडना पहले वाइरलेस वो नेटवर्क विकल्प में अधिक सेटिंग या मोर सेटिंग विकल्प पर जाएं। तब मोबाइल नेटवर्क पर क्लेक करें। वहाँ आपको मोबाइल डाटा चेक बॉक्स को चेक करना होगा। अब इंटरनेट तक पहुँशने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का उप्योग करें। कीपैड आधारित फोनों में भी हर कोई बड़ी आसानी से इंटरनेट का उप्योग कर सकता है। पहले मेन्यों में जाएं, फिर इंटरनेट चुनें। तब या तो होमपेज का चैन करें, अन्यथा होम स्क्रीन में शूने को कुछ ख्षण के लिए दबा कर रखें। उसके पश्चात वेब इड्रेस इंटर करें और गो टू इड्रेस का चैन करें। तब इड्रेस इंटर करें और ठीक है का चैन करें। वेब खोजने के लिए यदि आप पहली बार सर्च कर रहे हूं तो सर्च का चैन करें और खोजे जाने वाले विशे को दर्ज करें और सर्च का चैन करें मेरी मुबाइल में रेडियो है मैं उसे कैसे सुन सकता हूं? रेडियो सुनने के लिए पहले स्टैंडबाई मोड में मेन्यो दबाएं तब मीडिया और फिर रेडियो पर जाएं स्मार्टफोन हुने पर मेन्यो में रेडियो आइकॉन पर टाप दें फिर फोन को संगत हेंड से जोड़ें यह एक एंटीना की तरह कारे करता है उसके बाद Automatic अथवा Manual Tuning विकल्प का चैन करके जो रेडियो चैनल आप सुनना चाहते हैं का चैन करें चैनल सेव करें का विकल्प चुन्ग चैनल सुरक्षित करें तब उपर नीचे स्क्रॉल कर Volume Set करें रेडियो बंद करने के लिए विकल्प फिर बंद करें का चैन करें टैप दें मुझे यह भी बताने दें कि मोबाइल फोन पर गाना कैसे बजाते हैं पहले Standby Mode में Menu दबाए तब फोन में उपलब्द एप्लिकेशन को देखने के लिए Multimedia मेन्यो खोले Music Application, Media या Gallery के रूप में दर्शाया गया हो सकता है तब Music या Sound का चैन करें स्मार्टफोन होने पर Menu में Radio आइकॉन पर टाप दें अपने Media Player पर उपलब्द गाने, Browse करें वो उनमें से अपनी डिवाइस पर बजाने के लिए एक का चैन कर बजाएं गाना बजना रोकने अथवा उसे पुनह बजने देने के लिए Play, Pause Play को डबाएं, टाप दें एक ही बटन Play और Pause के लिए कारे करता है Music Player से निकलने के लिए बाहीं तरफ के लाल बटन को दबाएं स्मार्टफोन में Pause बटन टाप दें आपको अपने फोन पर गाने स्टोर करने के लिए Memory Card की आविशकता होगी अब यहां कुछ तरीके हैं कि Mobile Phone से फोटो कैसे लें पहले Standby Mode में Menu दबाएं तब Media चुने और फिर Camera चुने स्मार्टफोन होने पर Camera आइकॉन धून कर उस पर टाप दें तब Display स्क्रीन को View Founder की तरह प्रयोग करें उपर नीचे खिसका कर Zoom In और Zoom Out कर सकते हैं स्मार्टफोन में अपनी उंगलियों की चुटकी को फैला कर अथवा सिकोड कर स्क्रीन को फैला कर डिस्प्ले का आकार बड़ा वचोटा कर सकते हैं फोटो लेने के लिए Select या हां बटन का चैन करें स्मार्टफोन में कैमरा आइकॉन ढूंड कर उस पर टाप कर फोटो कीजें सेव बटन को दबा कर फोटो सेव करें स्मार्टफोन में फोटो, अल्बम या गैलरी में स्वेम ही सेव हो जाती है यह कुछ तरीके हैं जिससे वीडियो रिकॉर्ड किया जा सकता है मैनियो में जाकर फोटो और फिर वीडियो कैमरे का चैन करें स्मार्टफोन होने पर कैमरा आइकॉन पर टाप दें तब स्क्रीन के प्रदर्शन को व्यूव फाउंडर की तरह प्रयोग करें जूम इन और जूम आउट करने के लिए उपर नीचे स्क्रॉल करें स्मार्टफोन में अपनी उंगलियों की चुटकी को पहला कर अधवस सिकोड कर से स्क्रीन पर प्रदर्शन क्षेतर का आकार पदल सकते हैं रिकॉर्डिंग चालू करने के लिए रिकॉर्ड को चुने स्मार्टफोन में होने पर स्क्रीन पर मौजूद छोटे लाल आइकॉन पर टाप दें रिकॉर्डिंग को रोकने के लिए स्टॉप दबाएं स्मार्ट फोन में होने पर लाल आइकॉन पर फिर से टाप दें सनरक्षित करें बटन को दबा कर फोटो सुरक्षित करें स्मार्ट फोन में फोटो, अल्बम या गैलरी में स्वेम ही सनरक्षित हो जाती है मोबाइल फोन वज स्मार्ट फोन तीवर गणना के लिए उप्योगी है यह कैसे संभव है? कैलकुलेटर के द्वारा कैलकुलेटर प्रयोग करने के तरीके है पहले स्टैंडबाई मोड में मेन्यू दबाएं तब और्गिनाइजर और फिर कैलकुलेटर का चैन करें स्मार्ट फोन होने पर में कैलकुलेटर आइकॉन मेन्यू में धूने और उस पर टाप दे फोन के नंबर पैड का प्रयोग कर नंबर लिखे फिर जोडने, घटाने, गुणा करने वभाग फंक्शन का चैन करें फिर दूसरा अंक लिखे उत्तर जानने के लिए बराबर का चिन्ह दबाएं या टाप दें धन्यवाद दीदी हाँ, बिलकुल रोहन, चलो हम टापलेट के बारे में जानते हैं टापलेट कम्प्यूटर के छोटे, हलके और अधिक प्रवंधनी रूप हैं वेटार रहित वळे जाने योगे यंत्र हैं जिनमें सूचनाओं तक पहुँशने के लिए अथवा प्रोसेस करने के लिए स्पर्श इन्पुट की तरहा प्रयोग होता है टाबलेट में वह ओपरेटिंग सिस्टम होते हैं जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस जी यू आई उपलब्ध कराते हैं और एप्लिकेशनों को चला सकते हैं टाबलेट के सुपरसेद ओपरेटिंग सिस्टम हैं एंड्रॉइट, विंडोज व आई ओएस टाबलेट मुख्यता दो भागों में बांटे चा सकते हैं फोन सुविधा के साथ तथा कॉल सुविधा के बिना टाबलेट जो कॉल सुविधा के साथ होता है उसमें सिम कार्ड के लिए खाचा बना होता है आपको call करने के लिए, प्राप्त करने के लिए तथा संदेश भीजने वा प्राप्त करने के लिए एक SIM card तथा किसी mobile network का connection की आवशक्ता होगी टाबलेट जिसमें call सुविधा नहीं होती है उसमें SIM card के लिए slot नहीं होगा लेकिन उसमें अन्य सभी विशेश्टाएं समान होती हैं तब भी आप इंटरनेट के प्रेयोग से call करने में समर्थ होंगे चलो अब हम टाबलेट की कुछ विशेश्टाओं के बारे में जानते हैं अधिक्ता टाबलेट निम्न उदेश्यों के लिए प्रेयोग होते हैं कॉल करने के लिए, कॉल प्राप्त करने के लिए, संदेश भेजने व प्राप्त करने के लिए, गाने सुनने के लिए, फोटो खीचने व वीडियो बनाने के लिए, वीडियो देखने के लिए, ई-पुस्तके पढ़ने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, इमेल भेजने व प्राप्त करने के लिए Music Photo व वीडियो अन्य से साजह करने के लिए निमने तरीके से टाबलेट पर Music सुना जा सकता है सर्वप्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं तब Music पर टाप देकर पार्ष या Background संगीत इंटरफेस को एंटर करें अब आपको Music File सुची को हाल ही में अल्बम कलाकार, गीत, प्ले लिस्ट या शैलियों में उचित विकल्प का चैन करके वर्गिकरित कर सकते हैं फिर गानों को एक सेकिंड के लिए दबाएं, टाप दें जिससे विकल्प मेन्यू प्रकट हो जाएगी इसके बाद आप Play, Add to Play List, Shop for Artist, Delete या सर्च विकल्पों में से किसी एक का चैन कर सकते हैं तब Play पर टाप देकर पार्श्व संगीत इंटरफेस को एंटर करें और फिर बजाने के लिए गानों पर टाप दें निम्न तरीके से टाबलेट में फोटो खीची जा सकती है सर्व प्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें तब Photo Mode चुन्ने इच्छित Photo Mode पर टाप दें कैमरे को विशे की और केंदरित करें आटो फोकस को सक्रिय करने के लिए स्क्रीन पर किसी स्थान को छुएं और दबाय रखें पोटो लेने के लिए उंगली उठाएं टाबलेट से वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सर्व प्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें तब वीडियो मोड चुनने के लिए फोटो मोड में पसंद किये हुए आइकॉन पर टाप दें कैमरे को विशे की और केंदरित करें टाप देकर रिकॉर्डिंग शुरू करें recording बंद करने के लिए tap दे, photo वर record के गए वीडियो मिटाने के steps है, जिस photo या वीडियो को आप मिटाना चाहते हैं, इससे खोजे, trash icon दिखाई दिये जाने के लिए screen पर tap दे, photo या वीडियो को मिटाने के लिए इस पर tap दे, आप फोटो और वीडियो इस तरह देख सकते हैं। पहले, एलबम ढूंड कर उस पर टाप दें। फिर, जिस फोटो या वीडियो को देखना चाहते हैं, उस पर टाप दें। आगे की फोटो देखनी के लिए बाई और धके लें। तथा पीछे की फोटो या वीडियो देखनी के लिए दाई और धके लें। वीडियो देखनी के लिए निम्न का अनुसरन करें। मेन्यू से पिच्चर अथवा अल्बम टाप खोलें। अब ग्रिड व्यू अत्वा लिस्ट व्यू का प्रयोग कर जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उसे खोलें। जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उस पर टाप दें। यदि प्लेबैक नियंतरन प्रदर्शित नहीं हो रहे हैं, तो उन्हें देखने के लिए स्क्रीन पर टाप दें। वीडियो रोकने के निम्नपद हैं। जब वीडियो चल रहा हो, तो प्लेबैक नियंतरन देखने के लिए स्क्रीन पर टाप दें। उसके बाद वीडियो को रोकने या चलाने के लिए Pause या Restart पर टैप दें। वीडियो पीछे करना अत्वा तेजी से आगे बढ़ाने के पद हैं। जब वीडियो चलने के दौरान प्लेबैक नियंतरन देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दें। इसके बाद वीडियो को तेजी से आगे ले जाने के लिए Progress Bar Marker को दाईं और और पीछे ले जाने के लिए बाईं और खीचें। टाबलेट में e-book पढ़ने के लिए पहले टाबलेट में इंस्टॉल किये हुए Default Book Reader पर जाएं। फिर Book Reader आइकॉन पर टैप दें। उसके बाद पूर्वस्थापित किताबों में से जो किताब पढ़नी हो उसका चैन करें। फिर किताब पढ़ना प्रारंब करने के लिए Books आइकॉन पर टैप दें। मैंने सुनाए कि आप टैपलेट से इमेल भेज वो प्राप्ट कर सकते हैं। हाँ रोहन टैपलेट पर इंस्टॉल किये हुए विशिष्ट एप्लिकेशनों का प्रयोग करके लगभग सभी पॉप अप या IMAP इमेल पतों का उप्योग इमेल भेजने वो प्राप्ट करने के लिए कर सकते हैं। चलिए हम आपको टैपलेट में इमेल लिखने के तरीकों के बारे में बताते हैं। यहां इस प्रष्ट पर Compose या Right New पर टाप दें। नई विंडो में सेवा में केक शेतर में प्राप्त करता का ईमेल आईडी एंटर करें। विशय केक शेतर में विशय एंटर करें। बीच के खाली स्थान में संदेश एंटर करें। तद पश्चात सेंड आइकॉन पर आईकॉन को देखने के लिए स्क्रीन को नीचे खिसकाएं, यथा क्रम मेन्यू में इमेल भेजने वाले के आईकन पर जाएं, अब आईकॉन पर टाप दें, स्क्रीन पर आपका मेल इन बॉक्स खुल जाएगा, इमेल पर टाप दें और उसे पढ़ें, हम किसी फाइल गो आईकॉन को टूंडें, उसे खोलने के लिए उस पर टाप दें, सर्च इंजन का प्रयोग करके, हम स्क्रीन पर फाइल ब्राउजर आप ढूंडें, उस पर टाप दें, यह सबसे उपर माई फाइल दिखाएगा, सूची से बांचित फाइल या फोल्डर को ढूंडें, उसे खोलने के लिए उस पर टाप दें, सर्च इंजन का प्रयोग करके, होम स्क्रीन पर मैगनिफाइंग ग्लास की तरह दिखने वाले सर्च आईकॉन को टूंडें, उस पर टाप दें, जिससे एक नई विंडो क्रकट होगी, आप देखेंगे कि उस पर एक शैतिच टाप में सर लिखा होगा, उसमें जो सूचना आप ढूनना चाहते हैं, उसके पहचान शब्द लिखें, ओनलाइन सर्च का परिनाम स्क्रीन पर आजाएगा, इसको खोलने के लिए वांच्छित पर टाप दें, हम टाबलेट से संदेश कैसे बेच शकते हैं, टाबलेट से संदेश मेसेजिंग आइकॉन तूडें, मेसेजिंग आइकॉन पर टाप देने पर आप प्राप्त संदेशों की सुची देखेंगे, राइट न्यू आइकॉन खोजें जोकि स्क्रीन पर एक लिफाफे की साथ जमा के चिन्ह अथ्वा पैंसिल के साथ जमा के चिन्ह द्वारा जाएगा, राइट मेसेज पर टैप दे और अपना संदेश लिखना प्राप्त करें, संबंधित आइकॉन पर टैप दे, आप फाइल, दस्तावेस, फोटो या म्यूजिक फाइल अपने संदेश के साथ जोड सकते हैं, सेन आइकॉन पर टैप दे, आपका संदेश बेज दिया जाएगा, इस प्रकार आप प्राप्त किया हुआ संदेश पर सकते हैं, जब आपको संदेश प्राप्त होगा, तो स्क्रीन के ऊपर आपको मेसेजिंग आइकॉन दिखाई देगा, अत्वा होम स्क्रीन के मेसेजिंग आइकॉन पर एक अंक लिखा पाएंगे, जो की चाहते हों उस पर टैप दें। आपको वाई-फाई नेटवर्क चुनना होगा जिससे आप जुनना चाहते हैं। यदि पासवर्ट की आवशिक्ता हो तो पासवर्ट डालें और कनेक्ट पर क्लिक करें। इंटरनेट ब्राउजर का प्रयोग कर इंटरनेट चलाएं। आप टैबलेट को मोबाई-फाई नेटवर्क के द्वारा भी इंटरनेट से जोड़ सकते हैं। इसका तरीका यह है। पहले यह सुनिश्चित करें कि आपके टैबलेट में मोबाई-फाई नेटवर्क वाला सिम कार्ड है। तब टैबलेट के द्वारा इंटरनेट से जोड़ें। आप नोटिफिकेशन बार को नीचे खीच सकते हैं। और मोबाई-एल डाटा विकल्प का चैन कर सकते हैं। या आप वारलेश नेटवर्क विकल्प में मोर सेटिंग्स में जा سकते हैं। तब Mobile Network बटन पर क्लिक करें, जहां आपको Mobile Data चेक बॉक्स को चेक करना होगा। एक बार क्लिक किये जाने के पच्चाथ, आपका टाबलेट Mobile Network प्राप्त करना शुरू कर देगा। इंटरनेट चलाने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का प्रयोग करें। दी दी, आपने का था कि कुछ टाबलेट फोन की तरह भी प्रयोग किये जा सकते हैं। हम यह कैसे कर सकते हैं। जब आपका टाबलेट बंद हो, तो आपको उसके SIM Card स्लोट में वैदे GSM SIM Card डालना होगा। चलो हम देखते हैं कि टाबलेट से फोन कॉल कैसे कर सकते हैं। जब वह जुड जाएगा तो आप बात कर सकते हैं। यदि आप संपर्क पुस्तिका अत्वा संपर्क सूची से किसी को फोन करना चाहते हैं, तो निम्न पदों का अनुसरन करें। पहले अपने टाबलेट की फोन बुक अत्वा संपर्क सूची में जाएं। फिर उस नाम को खोजें जिससे आप बात करना चाहते हैं। उसके बाद जिसको संपर्क करना है उसके नाम पर टाप दें। फिर जिससे संपर्क करना है उसके नमबर पर टाप दें। फिर संपर् मैं तुम्हें टाबलेट की अन्य विशेश्टाओं के बारे में बताऊं। सच में? रोहन टाबलेट में कई भाशाएं संचित होती हैं। आप टाबलेट को जिस भाशा में चलाना चाहते हैं, उस भाशा का चैन कर सकते हैं। चलो अब हम टाबलेट में भाशा नियत करना सीखें। पहले एप्लिकेशन मेन्यू में सेटिंग पर टाप दें और सूची में से भाशा वो एंटर करें, का चैन करें। फिर भाशा पर टाप दें और आप भाशाओं की सूची देखेंगे। उसके बाद वांचित भाशा पर टाप दें और वह भाशा तुरंत ही सेट हो जाएगी। यही पर आप कीबूर्ड की भी वह भाशा चुन सकते हैं, जिसे आप इंपुट करते समय स्क्रीन पर देखना चाहते हैं। तिथी वसमय नियत करने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें। एप्लिकेशन मेन्यू में सेटिंग पर टाप दें और सूची में से तिथी वसमय का चैन करें। ओटोमेटिक को चुने जिससे तिथी वह समय स्वतह नेटवर्क का प्रयोग करते हुए सेट हो जाएगा. अथवा ओटोमेटिक को निरस्त करके अपने अनुसार सेट करें. दीदी, आप मुझे टैबलेट में एप्लिकेशन को इंस्टॉल करना सिखा सकती है? हाँ, बिल्कुल. एप्लिकेशन या एप टैबलेट की मुखे विशेशताएं होती हैं, जो आपके सेवाएं प्राप्त करने के रास्ते और भी आसान बना सकती हैं. टैबलेट में नए एप्लिकेशनों को पाने के तरीके. पहले टैबलेट के मेन्यू विकल्प में जाएं और फिर मेन्यू में प्ले स्टोर विकल्प पर टैप दें. यदि शुलक रहित एप्लिकेशन है तो आप केवल इंस्टॉल बटन पर टैप दें और आपका टैबलेट स्वता एप्लिकेशन को डाउनलोड वो इंस्टॉल कर हां का विकल्प चुनकर जिसकी पुष्टी किये जाने पर आपको डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड की जानकारी वबुगतान का विवरन भरना होगा। फिर एप्लिकेशन को इंस्टॉल करने के लिए स्क्रीन पर आने वाले निर्देशों का पालन करना होगा। अभी के लिए इतना ही रोहन क्या मोबाइल फोन वट आबलेट के विशे में जानना मज़िदार नहीं था क्या। हां बिलकुल था दीदी बहुत सा धन्यवाद अब मैं मोबाइल फोन वट टाबलेट के विशे में बहुत जांग गया हूं। यह कोई समस्या नहीं है अब हम लोग मज़ेदार गतिविधी में भाग लेते हैं।